हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनय, आप देख रहे हैं PiFi Learning. और हमने लास्ट Lecture के अंदर डिस्कस किया था ओम्स लॉ के बारे में कि ओम्स लॉ आपका क्या-क्या होता है, सोर्स के केस में क्या होगा, आपका, अ, लोड, लोड जिसको हम रेजिस्टेंस बोल रहे हैं, कंडक्टर के केस में आपका क्या होगा, ये हमने वहां पे पढ़ा। और हमने देखा कि रेजिस्टेंस आपका हर जगह पे होता है, जहां पे भी वायर होगी उसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, ये हमने पढ़ा अभी तक। और हमने एक चीज और पढ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट कि आपका करंट क्या फॉलो करता है, लो रेजिस्टेंस के पाथ को फॉलो करता है, ये हमने देखा था। अब उसी एग्जाम्पल को हम आगे इलोबरेट करते हैं और उस लॉ को आपका बोलेंगे current divider rule, उस रूल को सॉरी क्या बोलेंगे आपका current divider rule. तो यहां पे आपका नेक्स्ट आपका लेते हैं current divider rule, ठीक है, current divider rule आपका पढ़ेंगे। अब इसके लिए हम जरा दो रेजिस्टेंस लेते हैं। एक रेजिस्टेंस आपका मान लीजिए है R1, एक रेजिस्टेंस आपका R1 है और दूसरा रेजिस्टेंस आपका है R2, ठीक है, ये आपका R2 है। और हम लिख लेते हैं R1 is greater than R2, R1 आपकी वैल्यू ज्यादा है। अब देखो यहां पे ये दोनों रेजिस्टेंस आपका मान लीजिए एक वोल्टेज V के अक्रॉस कनेक्ट कर दिया आपने, यानी कि आपने इनके अक्रॉस एक पोटेंशियल आपका कनेक्ट किया। तो अभी के लिए हम मान लेते हैं कि पोटेंशियल जो आपका होता है वो पैरेलल के अंदर सेम होता है, यानी कि यही V आपका इसके अक्रॉस आ जाएगा और यही V आपका इस रेजिस्टेंस R2 के अक्रॉस आ जाएगा। अब देखो जैसे ही आपका यहां से करंट आएगा तो करंट को दो रास्ते नजर आएंगे, हो सकता है करंट आपका यहां से जाए और हो सकता है आपका यहां से जाए और हो सकता है दोनों से चला जाए। तो यहां से हम मान लेते हैं भाई आपका करंट गया I1 और यहां से आपका करंट चला गया I2, ठीक है। अब देखो जरा इसमें यहां से हम इसको लिखेंगे what is V, V it is equal to I1 into R1, this is also equal to I2 into R2। ये आपका दोनों के केस में है। अब देखो इसमें यहां पे पहले हम लेते हैं आपका I1 के बारे में, तो I1 it is equal to क्या लिखेंगे इसको, V divided by R1, ठीक है, V divided by आपका क्या लिखेंगे यहाँ पे R1 लिखेंगे। अब देखो इसमें यहां पे आपका क्या है, V, uh, V divided by R1, V आपका क्या है, V जरा देखते हैं यहाँ पे, तो हमें पता है V it is equal to क्या होता है, I into R, ठीक है, ये आपका होता है I into R। तो इसको हम यहां से लिखेंगे I into, अब क्योंकि यहां पे एक रेजिस्टेंस नहीं है, यहां पे आपके दो रेजिस्टेंस हैं, तो इसको हम लिखेंगे R की जगह आपका R equivalent, भाई जो भी आपका रेजिस्टेंस आएगा वो रेजिस्टेंस यहां पे लिख देंगे बाद में, डिवाइडेड बाई आपका कितना है R1 है। अब R equivalent आपका कितना हो जाएगा, तो देखो जब भी आपकी पैरेलल की बात आती है तो टोटल करंट आपका कितना है, यहाँ पे टोटल करंट है आपका I, it is equal to I one plus I two. आपने इसको लिखा ऐसे। अब आई आपका क्या होता है, आई आपका इसको लिखेंगे V divided by R equivalent, this is equal to, ठीक है, V divided by R equivalent. I one current आपका क्या है, V by are one है, ठीक है, और आई टू करंट आपका कितना है, V by are to है। यहां से V आपका कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि पैरेलल के अंदर आपकी वोल्टेज क्या रहती है, सेम रहती है। इसको हम क्या लिखेंगे, one upon R equivalent, this is equal to one upon R one plus one upon R two. जब पैरेलल के अंदर आपने माना कि वोल्टेज आपकी इक्वल होती है तो हम एक चीज और साथ साथ मान रहे हैं कि ये जो आपके कनेक्टिंग वायर्स हैं इनके अक्रॉस आपका कोई भी पोटेंशियल ड्रॉप नहीं हो रहा, ठीक है। ये हम मान के फिर इसको लिखते हैं कि यहां पे आपकी वोल्टेज सेम है, तो ये आपका आ जाएगा यहां से what is R equivalent. R equivalent को जब हम यहां से आपका सोल्व करेंगे तो इसको लिखेंगे this is equal to R one R two divided by R one plus R two. कैसे, इन दोनों का एलसीएम लेंगे, आर वन आर टू आ जाएगा, यहाँ पे are to और यहाँ पे आर वन, और इसको जब पलटेंगे यानी कि आर इक्विवेलेंट निकालेंगे तब आपका R equivalent this is equal to R one R two divided by R one plus R two. तो यहां से आपका आ जाएगा I into R equivalent divided by आपका कितना, आर वन। अब जरा हम इसकी वैल्यू पुट करते हैं, आई इंटू आपका कितना हो जाएगा आर वन आर टू, तो यहां से R one into R two divided by R one plus R two, और यहां पे डिवाइडेड बाई क्या है आपका, पहले से ही आर वन प्रेजेंट है, आर वन से आपका आर वन कैंसिल आउट हो जाएगा और यहां से आपका आएगा I into R two divided by R one plus R two. ये आपका आ जाएगा करंट कौन सा होगा, I one, जो आपका किसके थ्रू फ्लो कर रहा है, आर वन के थ्रू, ठीक है। नेक्स्ट आपका, अब ऐसे ही हम निकालेंगे इसमें current I two. I two current आपका कितना आएगा देखो जरा, यहां से V divided by आपका आर टू, तो V divided by R two आपका कितना होगा, V को फिर से आपका लिखेंगे I into R equivalent, तो I into R equivalent divided by R two, तो इस बार आपका ये आर इक्विवेलेंट तो आपका सेम है divided by R one plus R two, लेकिन यहां पे इस बार are to है, तो are to से इस बार are to cancel out होगा और यहां से आपका क्या आएगा I into R one divided by R one plus R two, ठीक है। अब ये आपका आ गया करंट आई टू के बारे में पता चला, I one के बारे में पता चला। अब हम इसमें देखते हैं कि किसके अंदर आपका करंट ज्यादा है। तो हमने लिखा मान लीजिए आर वन की वैल्यू आपकी कितनी है, आर वन, आर वन आपका बड़ा है are to से, हमने ये लिखा, तो आर वन की वैल्यू मान लेते हैं भाई बीस है आपकी, ठीक है, और are to की वैल्यू है आपकी पांच, ये आपका मान लेते हैं। तो जरा देखिए, और यहां से हम मान लेते हैं भाई यहाँ पे आपका 10 वोल्ट है, ठीक है, यहाँ पे आपका कितना वोल्ट है, 10 वोल्ट है, ठीक है। तो यहाँ से देखो जरा, अब पहले अगर हम इसका करंट निकालें आई वन, तो 10 आपका पैरेलल में सेम रहेगा, ये हम मान लेते हैं, ठीक है। 10 आपका पैरेलल में क्या है, सेम। तो करंट को आपका कैसे निकालेंगे, देखो I one it is equal to इसके अक्रॉस वोल्टेज वही है जो यहाँ पे है, यानी कि 10 है आपका, आर वन की वैल्यू कितनी, 20, तो आई वन करंट आपका कितना हो जाएगा यहाँ से, I one it is equal to zero point five, one by two आपका आ जाएगा। V divided by R one करेंगे यानी कि 10 बटे आपका 20 हो जाएगा, वन बाई टू यानी कि 0.5। अब जरा हम इसमें देखते हैं आई टू की वैल्यू आपकी कितनी होगी, यहाँ पे वोल्टेज आपकी क्योंकि सेम है 10 ही रहेगी आपकी, तो यहाँ से आपका 10 डिवाइडेड बाई इसकी वैल्यू 5 है, तो यहाँ से 10 बाई 5 यानी कि आपका कितना देगा 2, ये आपका देगा 2 एम्पियर का करंट। इसका मतलब आई टू करंट आपका ज्यादा है, किससे ज्यादा है, आई वन करंट से ज्यादा है। क्यों? क्योंकि आई टू पाथ के अंदर रेजिस्टेंस कम है, आपका 5 ओम का रेजिस्टेंस है, और आई वन पाथ के अंदर आपका रेजिस्टेंस कितने ओम का है, 20 ओम का है। तो जिसके अंदर रेजिस्टेंस ज्यादा उसका उतना ही कम करंट, उसके अंदर कम करंट आएगा, और जिसका रेजिस्टेंस कम होगा उसका रेजिस्टेंस, अ, उस, सॉरी, उसका करंट आपका ज्यादा आएगा। ये हमें यहां से पता चलता है। अब इसको आगे हम बढ़ते हैं, ये था आपका किसके बारे में, current divider rule के बारे में। अब आगे डिस्कशन को बढ़ाते हैं, तो देखिए अब हमें यहां से एक चीज पता चली कि current always follow low resistance path, ठीक है, ये हम लास्ट Lecture के अंदर लिख चुके हैं, तो इसको बार-बार लिखने की जरूरत नहीं है। अब आपका यहां पे नेक्स्ट आपका देखते हैं कि देखो कि आपने क्या लिखा, I it is equal to V by R, आपने लिखा I it is equal to V by R, ठीक है। अब इसी को आपका लेते हैं, यहां पे दो केस लेंगे, एक पहला केस केस फर्स्ट और दूसरा केस केस सेकेंड, ठीक है। दो केस आपने लिए। पहले केस के अंदर हम मान लेते हैं कि रेजिस्टेंस जीरो है, let resistance R equal to zero. दूसरे केस के अंदर हम मान लेते हैं कि रेजिस्टेंस आपका बहुत ही ज्यादा है, यानी कि इंफिनिटी मान लेते हैं, let resistance R tends to infinity, ठीक है। यहां से आपका इसको अलग कर देते हैं, ये आपका पहले वाले में है, इसको आपका कंटिन्यू करते हैं। तो देखो जब आपका रेजिस्टेंस जीरो होगा तो रेजिस्टेंस जीरो का मतलब करंट आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैक्सिमम आ जाएगा, ठीक है। यानी कि आर की वैल्यू जीरो, आर की वैल्यू मिनिमम कितनी हो सकती है, जीरो हो सकती है, जो आपने कर दी है। तो आर इक्वल टू जीरो का मतलब है रेजिस्टेंस आपका मिनिमम है। ये आइडियल केस में पॉसिबल है क्योंकि रेजिस्टेंस कभी जीरो नहीं होता और ना ही रेजिस्टेंस कभी इन्फिनाइट बना सकते हैं। हाँ, रेजिस्टेंस की वैल्यू लार्ज कर सकते हैं और वेरी स्मॉल कर सकते हैं।
तो अगर आपका रेजिस्टेंस जीरो होगा तब उस केस में आपका करंट कितना आ जाएगा, देखो जरा, करंट आपका यहाँ पे आएगा, करंट अप्रोचेस टू इन्फिनिटी, ठीक है। तो यहाँ से हम लिखेंगे I approaches to infinity, ठीक है। आई जब आपका इंफिनिटी होगा, अब दूसरा V it is equal to I into R। अब वोल्टेज आपकी कितनी हो जाएगी, I into R होता है, तो यहाँ से I आपका है, R आपका है, तो अगर आपका रेजिस्टेंस ही नहीं है तो वोल्टेज आपकी किसके क्रॉस ड्रॉप होगी, वोल्टेज ड्रॉप आपकी क्या हो जाएगी यहाँ पे, अप्रोचेस टू जीरो। और इस कंडीशन को हम बोलते हैं शॉर्ट सर्किट कंडीशन। इस कंडीशन को आप क्या कौन सी कंडीशन बोलेंगे, शॉर्ट सर्किट कंडीशन, ठीक है, इसको बोलेंगे शॉर्ट सर्किट कंडीशन, ठीक है। जब वोल्टेज आपकी जीरो हो जाए, करंट आपका बहुत ही ज्यादा हो जाए और रेजिस्टेंस भी आपका क्या हो, जीरो हो, ठीक है, ओ सॉरी, करंट आपका बहुत ही ज्यादा हो जाए, वोल्टेज आपकी बिल्कुल ही ना हो और रेजिस्टेंस भी आपका जीरो हो, तब उस कंडीशन को बोलेंगे आपकी कौन सी कंडीशन है, वो शॉर्ट सर्किट की कंडीशन है, ठीक है। अब आगे आपका बढ़ते हैं, यहाँ पे इस केस के अंदर आपका आते हैं let resistance R approaches to infinity, तो I it is inversely proportional to R, यानी कि V by R है यहाँ पे, तो इसको हम क्या लिखेंगे, this approaches to zero. Current आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि जितना ज्यादा रेजिस्टेंस उतना ही कम आपका करंट, ठीक है। तो यहां से I approaches to zero, approaches to zero का मतलब होता है कि बहुत ही कम करंट आपका आ रहा है, यानी कि नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ करंट है, ठीक है। अब V it is equal to आपका क्या होगा, I into R, ठीक है। I आपका, आई यहाँ पे कंसीडर नहीं करते, सिर्फ हम किससे देखते हैं, आपका रेजिस्टेंस से। जब करंट देखना होता है तब भी रेजिस्टेंस से, जब वोल्टेज देखनी है तब भी रेजिस्टेंस है। तो अगर आपका रेजिस्टेंस बहुत ही ज्यादा है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वहां पे आपका सारा का सारा पोटेंशियल ड्रॉप हो गया, और जब पोटेंशियल ड्रॉप आपका हो जाएगा तो करंट आपका फ्लो करना बंद कर देगा। आप इसको ऐसे समझिए कि अगर आपके पास में दो रास्ते हैं, एक रास्ता है प्लेन, ठीक है, एक रास्ता प्लेन है जहां पे रेजिस्टेंस जीरो है। रेजिस्टेंस जीरो का मतलब आपका, आप समझ लीजिए ऐसे है आपका, ये आपका पाथ हुआ, ठीक है, यहाँ पे पहले रेजिस्टेंस था, इसको आपने जीरो कर दिया, आर इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो अगर ये पाथ आपका सीधा हो जाएगा, यानी कि अगर एक रास्ता आपके पास में बिल्कुल प्लेन है और दूसरा रास्ता पूरा उबड़ खाबड़ है, यानी कि ऐसे है आपका, ये आपका मान लीजिए बहुत ही ज्यादा उबड़ खाबड़ रास्ता है, तो इस केस में आपका क्या होगा, यहां से जैसे ही हम कोई भी व्हीकल आपका यहां से लेके जाएंगे, जैसे आपकी कार, बाइक, साइकिल, ठीक है, कोई भी व्हीकल अगर आपका इस रास्ते से लेके जाएंगे तो उसके अंदर कुछ ना कुछ गड़बड़ हो ही जाएगी और बीच में वो स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो आपका यहां से आपका देखो, यहां से आपका कुछ कोई कोई चीज चली और वो यहां तक पहुंच ही नहीं पाई, तो इसका मतलब वो यहां पे आपका कंप्लीट पाथ को फॉलो ही नहीं कर रही है। तो इसका मतलब अगर रेजिस्टेंस ज्यादा होगा तो यहां पे करंट आपका क्या हो जाएगा, जीरो, और वोल्टेज आपकी क्या हो जाएगी इस केस में रेजिस्टेंस के हिसाब से, इन्फिनिटी। इन्फिनिटी का मतलब मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप यहीं पे होगा आपका, ठीक है। तो मैक्सिमम वोल्टेज ड्रॉप अगर आपका हुआ तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं कौन सी कंडीशन, ओपन सर्किट कंडीशन, यानी कि कौन सी कंडीशन होगी भाई? Open circuit. ओपन सर्किट हम कब बोलते हैं? ओपन सर्किट आपका तब बोलते हैं जब आपका रेजिस्टेंस क्या हो, बहुत ही ज्यादा हो, और जब रेजिस्टेंस बहुत ही ज्यादा होगा तो current is unable to flow, current आपका फ्लो कर ही नहीं पाएगा, ठीक है। और करंट अगर आपका फ्लो ना कर पाए तो इसका मतलब वहां पे जितनी वोल्टेज आपकी पहले थी वही वोल्टेज आपकी सेम आ जाएगी। जैसे अगर हम इसी को कंसीडर करें, यहां पे आर वन को मैं इन्फिनिटी बना दूं तो यहां पे करंट आपका क्या हो जाएगा, जीरो, और ये वाली वोल्टेज है यही वोल्टेज यहां पे आ जाएगी पैरेलल के अंदर। अगर इसको हम हटा दें यहां से, अगर ये बहुत ही ज्यादा है तो इसको हम ओपन कर सकते हैं। ओपन का मतलब आपका ये वाली कंडीशन आ गई, इसको आपने ओपन कर दिया, ये आपका ओपन हो गया। तो ओपन होते ही यहां से करंट आपका फ्लो नहीं करेगा, लेकिन वोल्टेज आपकी वही आएगी जो पहले थी, ठीक है। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, जो वोल्टेज आपने अप्लाई की, अगर यहां पे इंफिनिटी वोल्टेज होती तो ये इंफिनिटी यहां पे आ जाती, ठीक है। तो सिमिलरली आपका पैरेलल के अंदर क्योंकि वोल्टेज सेम होती है, इस वजह से मैंने आपको बताया जो वोल्टेज यहां पे है वही वोल्टेज यहां पे है। अदरवाइज अगर आपका रेजिस्टेंस इंफिनिटी है तो वोल्टेज ड्रॉप भी आप पे क्या होगी, सेम हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपकी कौन सी कंडीशन थी, ओपन सर्किट की कंडीशन थी, और पहले वाली जो कंडीशन थी ये थी आपकी शॉर्ट सर्किट की कंडीशन। अब हम Next Lecture के अंदर कुछ न्यूमेरिकल्स आपका इसी से रिलेटेड देखेंगे।